नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज Ashima Mahajan Hindi learning channel पर लेकर आई है क्लास टेंथ के स्टूडेंट्स के लिए कोड 002 वालों के लिए अभ्यास प्रश्न पत्र 2024 80 Marks का पेपर, यानी कि प्री बोर्ड का पेपर आपको किस प्रकार से पूछा जाएगा उसकी एक झलक आपको आज इस वीडियो में मिलेगी। ये वीडियो लंबा ना हो जाए इसलिए Part 1 और Part 2 में कर दिया गया है, क्योंकि आपके Part 1 में बच्चों कि क्वेश्चन जो रहेंगे वो रहेंगे एमसीक्यू टाइप, राइट, ऑब्जेक्टिव, और जो Part 2 है वो मैं लेकर मैं जल्दी ही प्रस्तुत होंगी। Part 2 रहेगा आपका सब्जेक्टिव, जिसमें मैं रिटन क्वेश्चन आपको दूंगी। ओके, तो आइए फटाफट से शुरू करते हैं सामान्य निर्देश के साथ। क्लास टेंथ की पूरी प्लेलिस्ट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। कुछ दिन पहले ही मैंने वाच्य के नए प्रारूप के अकॉर्डिंग क्वेश्चन भी डाले हैं, देखना चाहे तो आप जरूर देखिएगा, लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। सामान्य निर्देश है, इस प्रश्न पत्र में दो खंड हैं, खंड अ और ब। खंड अ में वस्तुपरक बहुविकल्पीय और खंड ब में वस्तुनिष्ठ वर्णनात्मक प्रश्न है। दूसरा, प्रश्न पत्र के दोनों खंडों में प्रश्नों की कुल संख्या 17 है और सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। खंड अ में कुल क्वेश्चन कितने हैं? 10, यानी कि 10 प्रश्न हैं, जिनमें उप प्रश्नों की संख्या कितनी है? 44, और निर्देशानुसार आपको 40 यानी कि 40 उप प्रश्नों के उत्तर देने हैं। ओके, फोर्थ इंस्ट्रक्शन है, खंड ब में कुल 7 प्रश्न हैं। निर्देशानुसार विकल्पों का ध्यान रखते हुए सभी प्रश्नों के उत्तर देना अनिवार्य है। प्रश्नों के उत्तर लिखते समय क्रम संख्या अवश्य लिखें, सभी प्रश्नों के उत्तर क्रमानुसार लिखें। आइए खंड अ स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपसे बच्चों एक अपठित गद्यांश पूछा जाएगा 5 नंबर का। ओके, तो ये अपठित गद्यांश है, इसे आप पढ़ लीजिए। एक इतालवी कहावत है, ईश्वर करे कि आपके दुख उतने ही अल्पायु रहें जितने कि आपके नव वर्ष के संकल्प होते हैं। हर कोई स्वस्थ रहना चाहता है, सफल होना चाहता है, लेकिन क्या हर कोई इसकी पात्रता रखता है, योग्यता रखता है? आपको जीवन में वह नहीं मिलता जो आप चाहते हैं, बल्कि वह मिलता है जिसके आप योग्य होते हैं या जिसके पात्र होते हैं। अपनी इच्छा को पात्रता में कैसे बदल सकते हैं? इच्छा के साथ जब निरंतर निर्देशित स्वप्रेरित प्रयास जुड़ जाता है तब वह पात्रता बन जाती है। थॉमस एडिसन ने कहा है, प्रतिभावान होने में 1% प्रेरणा और 99% प्रयास होता है। मेरे एक मित्र ने एक बार टिप्पणी की थी, यदि मैं उतना समझदार नहीं हूं जितने कि अन्य लोग हैं तो मैं इसमें कुछ नहीं कर सकता, ये तो ईश्वर की गलती है। मैं यदि भावनात्मक रूप से उतना दृढ़ नहीं हूं तो भी मैं क्या कर सकता हूं, यह तो मेरे लालन पालन में हुई गलती है। लेकिन यदि मैं अन्य लोगों से ज़्यादा प्रयास नहीं करता हूं तो इसमें कोई बहाना नहीं चलेगा, क्योंकि ये तो मेरी ही गलती है। नव वर्ष में लिए गए संकल्प कभी फरवरी का मुंह भी नहीं देख पाते। सफलता के रहस्यों में से एक रहस्य है कि हम सेल्फ स्टार्टर बने, ना कि किक स्टार्टर। किसी कोई हमें पुश करे हम वो वाले ना बने, खुद पढ़े। ओके, केवल स्व प्रेरणा ही उस प्रेरणा को बनाए रखती है। पीटर ड्रकर का कहना है, इससे अधिक निरर्थक कुछ और नहीं है, उस कार्य को बड़ी कुशलतापूर्वक किया जाए जिसे किया ही नहीं जाना चाहिए था।
तो पहला क्वेश्चन है, किसके अभाव में नए साल के संकल्प छोटे ही रह जाते हैं, अल्पायु, छोटी उम्र के रह जाते हैं? तो हमने उत्तर लगाया है दृढ़ इच्छा शक्ति के, ओके। दूसरा, इच्छा के साथ जब निरंतर निर्देशित स्व प्रेरित प्रयास जुड़ जाता है तब वह पात्रता बन जाती है। उपर्युक्त कथन के अनुसार पात्रता के लिए कौन सी बात आवश्यक नहीं है? तो पात्रता के लिए अभिलाषा आवश्यक नहीं है, ओके। सफलता प्राप्त करने हेतु लिए गए संकल्प तभी पूरे होंगे जब क्या होगा, हम लक्ष्य को लेकर कोशिश करते रहेंगे, लास्ट ऑप्शन, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन इस प्रकार से आपसे पूछा जाएगा, कथन क दिया रहेगा, कथन ख दिया रहेगा, उपर्युक्त कथनों के आधार पर सही विकल्प का चयन करना है। कथन क है हमें अपने लक्ष्य की प्राप्ति हेतु लगातार प्रयासरत रहना चाहिए, और कथन ख है कई बार उचित समय की प्रतीक्षा हेतु हमें स्वयं को निष्क्रिय भी करना पड़ता है, यानी कि इनएक्टिव करना पड़ता है कि सही समय आएगा तब। लेकिन हम क्या करेंगे इसमें ऑप्शन, कथन क सही है, ख जो है वो गलत है, okay, B option is the right option. कथन क सही है कि हमें अपने लक्ष्य की प्राप्ति हेतु अनवरत प्रयासरत रहना चाहिए, लेकिन कथन क कि कई बार उचित समय की प्रतीक्षा हेतु हमें स्वयं को निष्क्रिय भी करना पड़ता है। उपर्युक्त गद्यांश का मुख्य संदेश क्या है? भाग्यवाद छोड़ें और कर्मवाद अपनाएं, ठीक है। निम्नलिखित पद्यांश को पढ़कर इस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर देने हैं। मधुर बादल और बादल और बादल आ रहे हैं और संदेशा तुम्हारा बह उठा है ला रहे हैं। गरज में पुरुषार्थ उठता, बरस में करुणा उतरती, उग उठी हरितिमा शन शन श्रृंगार करती। बूंद बूंद मचल उठी है, कृषक बाल लुभा रहे हैं, नेह संदेश तुम्हारा बह उठा है ला रहे हैं। तड़ित की तह में बिजली, तड़ित की तह में समाई मूर्ति दृग झपका उठी है, तार तार की धार तेरी बोल जी के गा उठी है। पंथियों से पंछियों से नीड़ के रुख जा रहे हैं, मधुर बादल और बादल और बादल आ रहे हैं। झाड़ियों का झूमना, तस्र वल्लरी का लहलहाना, द्रवित मिलन के इशारे, सजल छुपने का बहाना। तुम नहीं आए ना आवो, छवि तुम्हारी ला रहे हैं। मधुर बादल और बादल और बादल छा रहे हैं और संदेशा तुम्हारा बह उठा है ला रहे हैं। माखनलाल चतुर्वेदी जी द्वारा रचित है ये कविता। तुम नहीं आए ना आवो, छवि तुम्हारी ला रहे हैं। तो इन पंक्तियों में किसकी छवि लाने की बात की जा रही है? बारिश की, ओके। गरजते हुए बादल किसानों के लिए बारिश का संदेश ला रहे हैं। अत्यधिक बारिश कृषि उत्पादों के लिए अनुकूल परिवेश का निर्माण करती है। तो लास्ट ऑप्शन है कथन ए सही है, कारण आर उसकी गलत व्याख्या है। क्यों? क्योंकि ज्यादा वर्षा होगी तो वो अनुकूल नहीं लाएगी, कृषि के लिए अनुकूल नहीं रहेगी, खेती के लिए। तड़ित की तह में समाई मूर्ति दृग झपका उठी है, तार तार की धार तेरी बोल जी के गा उठी है। तो बिजली की परतों की बात की गई है यहाँ पर। उपर्युक्त कविता का मुख्य विषय क्या रहेगा? तो उपर्युक्त कविता का मुख्य विषय है बादल और बिजली का मिलन। गर्ज में पुरुषार्थ उठता, बरस में करुणा उतरती, उग उठी हरितिमा शन शन नया श्रृंगार करती। जो भी रेखांकित शब्द हैं उनमें पूछा गया अलंकार कौन सा है?
अब आप देखिए, <clears throat> श्लेष अलंकार है, उपमा है, अनुप्रास है, मानवीकरण है। आपको पता ही है कि पुरुषार्थ वर्ड, करुणा वर्ड, श्रृंगार वर्ड के यूज किए जा रहे हैं। गर्ज में पुरुषार्थ उठता, श्लेष तो है नहीं, है ना, उपमा भी नहीं है, सीसा से नहीं है, अनुप्रास तो है ही नहीं बिल्कुल भी, मानवीकरण अलंकार रहेगा। अब ध्यान से सुनिएगा। सॉरी, क्वेश्चन नंबर थ्री है, रचना के आधार पे वाक्य भेद पे आधारित पाँच प्रश्नों में से चार के उत्तर आपको देने हैं। पहला क्वेश्चन, भारतीय नौसेना को विध्वंसक पोत मिलने वाला है। गोविंद भोग के अलावा चावल की एक और दुर्लभ किस्म है। यदि आप लेखक बनना चाहते हैं तो अपने लेख इस पते पर भेजें। उपर्युक्त कथनों के आधार पर सरल वाक्य वाला विकल्प चुनना है आपको, तो सरल वाक्य वाला विकल्प रहेगा सी ऑप्शन, केवल क और ख। ओके, स्तंभ एक और दो के सही मिलान वाला विकल्प चुनना है। सरल वाक्य कौन सा है? थर्ड ऑप्शन के साथ मैच कर देंगे। शिक्षार्जन मेरे लिए मजेदार अनुभव रहा। संयुक्त वाक्य कौन सा है? मैंने अभ्यास किया इसलिए सफलता मिली। तो ख को, क को मिलाएँगे थर्ड से, ख को मिलाएँगे वन से, ठीक है। मिश्र वाक्य, यदि जाँच की होती तो खराब सामान ना आता। इसके अकॉर्डिंग आपका नीचे का विकल्प कौन सा हो गया बच्चों? क का उत्तर है आपका, क का उत्तर है थर्ड, यानी कि आपका ऑप्शन रहेगा सी। सी ऑप्शन पे आप टिक करेंगे। उसके बाद यह इकाई कविताएँ गुनगुनाने के बारे में है। यह इकाई इस बारे में है कि कविताओं को कैसे गुनगुनाया जाए। करना क्या है, उपर्युक्त कथनों के आधार पे सही विकल्प चुनना है। तो कथन क क्या है, कथन क के बारे में बताना है आपको क्या है। तो D option is the right option. कथन क सरल है, कथन ख मिश्र वाक्य है, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन है, पेड़ पर चिड़िया बैठी है, वह कुछ गा रही है, संयुक्त वाक्य लगाना है, यानी कि संयुक्त वाक्य की पहचान के जो भी शब्द हैं वो ए बी सी डी में दिए हुए हैं, तो जो भी सही से जुड़ रहा है वो आपको यहाँ पे पुट करना है। तो हमने ऑप्शन ए सही ऑप्शन रखा है। पेड़ पर चिड़िया बैठी है तो पहली ऑप्शन में आ जाएगा और वह कुछ गा रही है। ज्यों ही चिड़िया पेड़ पर बैठी, ये मिश्र वाक्य का संकेत है, त्यों ही वह गाने लगी। फिफ्थ है, मुझे प्रथम आना था, नहीं आ सकी। संयुक्त वाक्य बनाने के लिए उचित संयोजक आपको बीच में जोड़ना है, तो आप क्या लिखेंगे, मुझे प्रथम आना था लेकिन नहीं आ सकी, लेकिन पे टिक कर देंगे। अब वाच्य पे आधारित कुछ प्रश्न है, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, वाच्य पे आधारित नए प्रकार के प्रश्न मैंने अपने चैनल पर अपलोड किए हैं, लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। इसी प्रकार सारी ग्रामर नए प्रारूप के अकॉर्डिंग आपको दी जाएगी। तो चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो कर लीजिए, और अगर आपको किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत आती है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इस कड़कती धूप में मजदूर द्वारा भोजन भी नहीं किया जाता, इस कड़कती धूप में अब और नहीं चला जाता। तो कथन क तो कर्मवाच्य है, वो लिख कर दिया उन्होंने, लेकिन वजह क्या है ये आपको चुननी है। ओके, तो कथन क कर्मवाच्य है क्योंकि इसमें क्या है, इसमें कर्मवाच्य होने के कारण सॉरी, इस कड़कती धूप में मजदूर द्वारा भोजन भी नहीं किया जाता, राइट। अब द्वारा लगा हुआ है तो ये कर्मवाच्य का है, राइट। अब <clears throat> इसमें कर्ता जो है वो क्या रहेगा? कर्ता तो है आपका, इसमें कर्ता उपस्थित है। इस कड़कती धूप में अब और नहीं चला जाता, ये कथन ख जो है वो भाववाच्य है, क्योंकि इसमें कर्ता जो है वो क्या है? अनुपस्थित है। यानी कि पहला ऑप्शन रहेगा कर्म की प्रधानता है इसलिए वो कर्मवाच्य है, और भाववाच्य इसलिए क्योंकि उसमें कर्ता अनुपस्थित है। ओके, तो कर्म की प्रधानता रही ना, मजदूर द्वारा भोजन भी नहीं किया जाता। A option is the right option. Second question है आपके सामने बच्चों, कौन सा विकल्प कर्तरीवाच्य की पहचान नहीं है? तो आपका डी ऑप्शन सही रहेगा, कर्ता के साथ से और के द्वारा जो है वो कर्तरीवाच्य में नहीं लगता, ठीक है। बाकी कर्तरीवाच्य में ने भी लगता है, सकर्मक अकर्मक क्रियाएं भी होती है, कर्ता के लिंग वचन के अनुसार क्रिया भी होती है। थर्ड क्वेश्चन है आपका, दादाजी अखबार पढ़ रहे हैं, दादाजी से अखबार पढ़ा जा रहा है। तो अब आपको <clears throat> यहाँ पे बताना है कि दादाजी अखबार पढ़ रहे हैं, ये किसका उदाहरण है? कर्तरीवाच्य का, ठीक है। और दादाजी से अखबार पढ़ा जा रहा है, ये उसका कर्मवाच्य में रूपांतरण है, तो B option is the right option. माँ शिमला गई है, माँ द्वारा शिमला जाया जा रहा है, राइट। अब आप बताइए, माँ शिमला गई है, ये किसका उदाहरण हो गया? ये उदाहरण हो गया माँ शिमला गई है कर्तरीवाच्य का, और माँ द्वारा शिमला जाया जा रहा है, यानी कि द्वारा लग गया है उसमें, तो कर्मवाच्य, यानी कि आपका फोर्थ का ए ऑप्शन जो है वो सही रहेगा, ठीक है बेटा। उससे तैरा नहीं जाएगा, ये भाववाच्य का उदाहरण है। क्यों? कारण ये दे रखे हैं आपको, तो आप कौन सा कारण सही टिक करेंगे? ए ऑप्शन, केवल क और ख। क्यों? क्योंकि क्रिया का भाव प्रदान है, अकर्मक क्रिया है, क्रिया पुल्लिंग एकवचन अन्य पुरुष में दी गई है, ठीक है। तो ए ऑप्शन पर टिक करें, केवल क और ख सही है। <clears throat> उसके बाद आपका प्रश्न शुरू होता है पांच। पद परिचय पे आधारित पांच प्रश्नों में से किन्हीं चार प्रश्नों के उत्तर आपको देने हैं। राकेश झटपट ये कार्य कर लेगा। अब झटपट कार्य करने का तरीका है, तो रीतिवाचक क्रिया विशेषण उसने आंसर दिया है आपका। कर लेगा क्रिया की विशेषता बताने वाला है। पद परिचय वाक्य के किस पद के लिए? तो झटपट के लिए, तो झटपट पे टिक करेंगे। महक जल्दी घर पहुंच गई, पद परिचय बताना है आपको इसका। महक जल्दी घर पहुंच गई, अब यहां पर क्या हो जाएगा? <clears throat> इसमें रहेगा अकर्मक क्रिया, स्त्रीलिंग, एकवचन, भूतकाल, यानी कि बी ऑप्शन आपका सही रहेगा, ठीक है। <clears throat> आगे देखते हैं, अमित के लिए थोड़ी मिठाई लेकर आइए। तो ए ऑप्शन सही है क्योंकि विशेषण भरना है, अनिश्चित परिमाणवाचक है, थोड़ी मिठाई है ना, अनिश्चित परिमाणवाचक। उसके बाद स्त्रीलिंग है, विशेष का विशेषण क्या हो गया, मिठाई, और बहुवचन तो है ही वो, तो आपका ए ऑप्शन सही ऑप्शन है। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, नेताजी ने आप लोगों को बुलाया है। तो ए ऑप्शन है मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम, पुल्लिंग, बहुवचन, कर्मकारक। ओके, अनमोल ने अविनाश से कहा ब्रजेश कैसा लड़का है। अविनाश अनमन्य ढंग से कह रहा है वह लड़का बातें बनाता है। अब कैसी बातें बनाता है वो पद परिचय के आधार पे आपको रिक्त स्थान चुनना है, बेसिर पैर की, अटपटी, विचित्र या बहुत। लेकिन आपको क्वेश्चन देखना है कि अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण होना चाहिए, तो वहां पर बहुत वर्ड आएगा, ठीक है। तो वह लड़का बहुत बातें बनाता है, तो आप बहुत बातें बनाता है, बहुत लिखेंगे वहां पर। सिक्स क्वेश्चन अलंकार पे आधारित है। प्रियतम बतला दो लाल मेरा कहाँ है। लाल के दो अर्थ होने के कारण इस पंक्ति में श्लेष अलंकार है, तो आप क्या बताएंगे, कथन ए और कारण आर दोनों सही है, तो डी ऑप्शन जो है आपका सही रहेगा। कथन ए है, श्लेष अलंकार तो है ही है वो, ठीक है। स्तंभ एक और दो का सही मिलान करना है आपको। कड़त साथी म्यांते असी रिपु तंते प्राण, फर्स्ट क को मिला देंगे थर्ड ऑप्शन से अतिशयोक्ति। गुलाब खिलकर बोला मैं आग का गोला नहीं प्रीत की कविता हूं, मानवीकरण हो गया। और मधुबन की छाती को देखो सूखी इसकी कितनी कलियां, श्लेष अलंकार हो गया आपका। मैच कर लीजिए, इसके अकॉर्डिंग आप अपना विकल्प जो है वो टिक कर सकते हैं, ठीक है। <clears throat> चलिए आगे देखते हैं। तो कड़त साथी म्यांते, क को मिला लिया आपने अतिशयोक्ति से, डी ऑप्शन में जो दिया हुआ है गुलाब खिलकर बोला, यानी कि ख का फर्स्ट हो गया और ग का सेकंड, डी ऑप्शन पे टिक कर लीजिए। पड़ी अचानक नदी पार, घोड़ा कैसे उतरे पार, राणा ने सोचा इस पार, तब तक चेतक था उस पार, यानी कि आपको पता ही है अतिशयोक्ति बड़ा चढ़ा के बात की गई है, अतिशयोक्ति पर टिक कर देंगे। निम्नलिखित में से सही कथन पहचानना है आपको, तो सही कथन क्या रहेगा आप खुद सोचिए। उपमेय से उपमान की तुलना कहाँ होती है, उपमा अलंकार में। पंक्ति में किसी बात को घुमा फिरा के कहने पे अतिशयोक्ति नहीं होता, बड़ा चढ़ा के होते हैं, ठीक है। ये भी गलत, पहला भी गलत, दूसरा भी गलत। एक शब्द के अधिक बार प्रयोग करने पर उनके अर्थ भी भिन्न होने से श्लेष अलंकार होता है। एक शब्द के अधिक बार प्रयोग करने से नहीं होता है ना। डी ऑप्शन है जड़ पदार्थों पर मानवीय क्रियाएं करने का आरोप लगने पर मानवीय अलंकार होता है। आप यहाँ पर टिक कर लीजिए सही कथन, ठीक है। फूले का सकल मही छाई, जनु रसा ऋतु प्रकट बुढ़ाई, मानो माई घन घन अंतर दामिनी, उषा सुनहरे तीर बरसाती, यह लक्ष्मी सी उदित हुई। तो क और ख दोनों में उत्प्रेक्षा है और ग में मानवीकरण, बी ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सेवन में आ जाइए। निम्नलिखित पठित गद्यांश को पढ़ के प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो क्वेश्चन पढ़ देती हूँ मैं। हालदार साहब ने चौराहे पर रुकने की आदत क्यों डाली? तो हालदार साहब ने चौराहे पर रुकने की आदत उन्हें चश्मे के फ्रेम बदलने का कारण जानने की जिज्ञासा थी, इस कारण डाली, ठीक है। गद्यांश में हालदार साहब के लिए दुर्दमनीय शब्द का प्रयोग किया गया है, क्यों?
तो आपका डी ऑप्शन सही रहेगा। गद्यांश में हालदार साहब के लिए दुर्दमनीय शब्द का प्रयोग किया गया है, क्यों? क्योंकि यहाँ भी आपका डी ऑप्शन सही रहेगा, उनके लिए जिज्ञासा पर नियंत्रण करना कठिन हो गया था। ठीक है, गद्यांश में पान वाले के ए ऑप्शन शारीरिक गठन, भाव भंगिमाओं का संजीव सॉरी सजीव वर्णन किया गया है। हालदार साहब को ए ऑप्शन, हालदार साहब को पान वाले की बात समझ में नहीं आ रही थी, क्यों? क्योंकि पान वाले के मुंह में पान ठूसा हुआ था, सी ऑप्शन। कथन क रहेगा, कैप्टन द्वारा नेताजी का चश्मा बदलना पान वाले के लिए हास्य का विषय था, कैप्टन द्वारा। और कथन ख, चश्मे वाले द्वारा नेताजी को चश्मा पहनाना देशभक्तों के प्रति सम्मान था। हालदार साहब के लिए चश्मे का बदलना व्यंग्य का विषय था। अब सही विकल्प का चयन करना है। कथन क, कैप्टन द्वारा नेताजी का चश्मा बदलना पान वाले के लिए हास्य का विषय था, ठीक है। कथन क जो है, फिर चश्मे वाले द्वारा नेताजी को चश्मा पहनाना देशभक्तों के प्रति सम्मान था। हालदार साहब के लिए चश्मे का बदलना व्यंग्य का विषय था, नहीं। तो कथन क सही है और ख भी सही है, किंतु ग गलत है, तो C option is the right option. आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट, सीट के नीचे से लोटा उठाकर खीर, खीरों को खिड़की से बाहर। तो इस प्रकार गद्य पाठ के जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो आपको ऊपर लाइन दी होगी, उसके आधार पर उपर्युक्त क्रियाकलापों से नवाब साहब क्या संप्रेषित करना चाहते थे, क्या बताना चाह रहे थे वो, खानदानी रईसों का ढंग बता रहे थे वो, ठीक है। कथन क है सभ्यता साधन है जबकि संस्कृति साध्य है। सभ्यता बताती है हमारे पास क्या है और संस्कृति बताती है हम क्या हैं। संस्कृति पाठ के आधार पे कथनों के लिए सही विकल्प चुनना है आपको, तो आपका ऑप्शन बिल्कुल सही है, कथन क और कथन ख। कथन क सही है, कथन ख उसकी सही व्याख्या है, सी ऑप्शन, क्योंकि कथन क है सभ्यता साधन है और संस्कृति साध्य। संस्कृति से मानव को संतुष्टि मिलती है, आनंद मिलता है और इस साध्य को अपनाने के लिए सभ्यता का साधन के रूप में प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो सभ्यता बताती है हमारे पास क्या है और संस्कृति बताती है हम क्या है, ओके। तो आपका सी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर नाइन पे आ जाइए, पठित काव्यांश के आधार पे उत्तर देनी है। सारा संसार महाबाहु परशुराम को किसके रूप में जानता है? तो ये काव्यांश पढ़ने के बाद आप आंसर दे लेंगे। डी ऑप्शन आपका सही रहेगा, क्षत्रियों का संहार करने वाले। सेकंड है, परशुराम क्रोधित होने पर भी किसकी वजह से लक्ष्मण पर आक्रमण नहीं कर रहे थे? तो परशुराम क्रोधित होने पर भी लक्ष्मण को बालक समझने की वजह से लक्ष्मण पर आक्रमण नहीं कर रहे थे। थर्ड है, कथन क, परशुराम ने सहस्त्रबाहु को छोड़कर सभी राजाओं का फरसे से वध कर डाला था। ये तो गलत है, सहस्त्रबाहु का ही तो वध किया था उन्होंने, तो कथन क गलत है। कथन क सही है, ख है सही है, परशुराम ने पृथ्वी को राजाओं से रहित कर दिया था, तो सी ऑप्शन सही है आपका। कथन क गलत है, कथन क सही है।
लक्ष्मण के अनुसार धनुष तोड़ने में राम का कोई दोष नहीं था। क्यों? क्योंकि धनुष हाथ लगाते ही टूट गया था। ठीक है, <clears throat> सी ऑप्शन पर टिक करिए। परशुराम बार बार लक्ष्मण को फरसा क्यों दिखा रहे थे? तो परशुराम बार बार किस लिए? लक्ष्मण को डराने के लिए, डी ऑप्शन। ये विडंबना अरी सरलते तेरी हंसी उड़ाऊं मैं, भूले अपनी या प्रवंचना औरों को दिखलाऊं मैं। अब यहां पर बताया क्या गया है कि ये विडंबना आत्मकथ्य कविता में से ये लिया गया है, राइट। तो इसमें डी ऑप्शन पर टिक करेंगे, केवल कथन ख और ग सही है, ठीक है, क सही नहीं है। <clears throat> डी ऑप्शन पर टिक कीजिए। या अपने ही सरगम को लांग कर चला जाता है भटकता हुआ एक अनहद नाद में। गायन की असीम दुनिया में भटकने की संभावनाएं किसके साथ होती हैं बच्चों? संगतकार के साथ। अगर आपने संगतकार पाठ पढ़ लिया है तो पता होगा आपको संगतकार के साथ होती हैं। खंड ब वर्णनात्मक प्रश्न है, यानी कि सब्जेक्टिव क्वेश्चन। ये मैं लेकर आपके सामने जल्दी प्रस्तुत होंगी वर्णनात्मक प्रश्नों के साथ, क्योंकि रिटर्न में आंसर देने हैं आपको। तो जब तक आप Part 1 पढ़िए, Part 1 में अच्छे व्यूज आए, Part 2 लेकर मैं जल्दी ही आपके सामने आ जाऊंगी, ठीक है। All the best for your exam. अगर कोई चीज़ आपको लगता है कि यहाँ पर ये सही नहीं है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, ओके। बाकी जल्दी मिलते हैं आपको Part 2 के साथ। Till then, good bye.